हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। तो आज हम लोग जो है पटवारी परीक्षा 2022 का जो भी अभ्यर्थी तैयारी कर रहे हैं उनके लिए आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। आज का हमारा चैप्टर है, आप देख सकते हैं गोला। तो आज हम लोग जो है किस पर बात करने वाले हैं, गोला पर। इससे पहले शंकु का भी वीडियो आ चुका है, डिस्क्रिप्शन में आपको पूरा मैं प्लेलिस्ट दे दिया हूँ, वहाँ पर जा करके आप सीधा देख सकते हैं। शंकु का बेलन का आ चुका है, बेलन का पार्ट टू भी मैं जारी कर दूंगा। बहुत सारे लोग बोल भी रहे थे कि सर और क्वेश्चन चाहिए, तो देखिए इसी पर्पज़ से देखेंगे किस तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो देखिए आज बहुत सारी चीज़ें हम लोग डिस्कस करेंगे। ये जो है गोला का एक कहें अगर आपको और चाहिए तो पार्ट टू भी ला दूंगा, आप अगर देखें तो ये पार्ट वन है, समझ लीजिए पार्ट वन। और छत्तीसगढ़ पटवारी परीक्षा की जो तैयारी कर रहे हैं बहुत ही महत्वपूर्ण है। गणित का ये जो है गोला से संबंधित हम लोग किस तरह से क्वेश्चन बनते हैं, क्या क्या चीज़ हमको इसमें ध्यान रखना है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, तो देखिए पहला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। पहला है, देख सकते हैं आप, कोई भी क्वेश्चन है ध्यान रखेंगे आप लोग, कोई भी जब क्वेश्चन है वह उस क्वेश्चन को आप जो है सबसे पहले पढ़ना है। तो देखिए क्वेश्चन करने से पहले हम लोग देख लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण फार्मूला है, इसमें बहुत ज़्यादा चीज़ याद, याद आपको नहीं रखना है। देखिए कुछ लोग बोल रहे थे सर कैसे याद करें, तो याद नहीं करना है फार्मूला आपको। आपको एक चीज़ बता दूं मैं, अभ्यास आप जितना गणित का करेंगे, जितना आप मैथ्स बनाएंगे, उतना आपको ऑटोमेटिकली आपको फार्मूला आ जाएगा। फार्मूला आपको याद करने की आवश्यकता नहीं है। आपके बनाने के लिए फिर भी मैं बता देता हूं। तो चलिए देखते हैं, इसमें जो है आपका गोले का गोला का वक्र पृष्ठ क्या होता है। तो गोला का जो वक्र पृष्ठ है, देखिए कभी-कभी फार्मूला से क्वेश्चन पूछा जाता है, इसलिए मैं आपको बता देता हूं। गोले का वक्र पृष्ठ या गोला का वक्र पृष्ठ का फार्मूला है आपका फोर पाई आर स्क्वायर. ये देखिए, अब देखिए वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, तो पाई आर स्क्वायर होता है। वृत्त का क्षेत्रफल क्या है, पाई आर स्क्वायर है, उसमें फोर लगा दीजिए, फोर पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। शंकु आएगा तो आपको याद कैसे रखना है, मान लीजिए अगर भूलते हैं आप एग्जाम में तो उसमें ट्रिक रखिए। शंकु है, मान लीजिए ये शंकु है, तो शंकु थ्री थ्री बार डिवाइड कर लिया, ऐसे ध्यान रखिएगा, तो वन बटे थ्री आएगा शंकु में। गोला है तो गोला को फोर बार डिवाइड कर लिया, ऐसे ध्यान रखिएगा, तो गोला को गोला में फोर लगेगा, ऐसे याद रखिएगा। शंकु में थ्री और गोला में फोर लगा देना है बस, बाकी तो सब सेम ही रहता है लगभग, जानते हैं आप। अब गोला का आयतन देख लेते हैं, क्या करते हैं गोला का आयतन याद मत करिएगा, ये जो फार्मूला बता रहा हूँ याद नहीं करना है आपको, बस आपको एक जानकारी के लिए बता रहा हूँ मैं, बाकी आप अभ्यास करेंगे तो अपने आप याद हो जाएगा। ये हो जाएगा आपका four four upon three pi r cube, ये है आपका गोला का आयतन, गोले के आयतन का सूत्र है। देखिए पाई आर स्क्वायर था, कुछ नहीं करना है, आयतन आएगा तो ये क्यूब कर दीजिए स्क्वायर इसको और फोर बटे तीन जोड़ दीजिए, हो गया आपका। तो बिल्कुल सरल है ये, आप कर सकते हैं। अब चलिए देखते हैं सीधा क्वेश्चन पर देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। तो देखिए क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन पर देखिए सबसे पहला लोहे की तीन गोलियों को जिनकी त्रिज्या जिनकी त्रिज्याएं 6 सेंटीमीटर, 8 सेंटीमीटर और 10 सेंटीमीटर है, इसे पिघलाकर एक ठोस गोला बनाया जाता है। बनाए गए गोले की त्रिज्या क्या होगी? तो देखिए मैं बार बार बता रहा हूं, शंकु में भी हम लोग देखे हैं त्रिज्या मतलब किससे डिनोट करते हैं, आर से। त्रिज्या मतलब आर। तो आर यहाँ पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, आर क्या होगा। तो सबसे पहले देखते हैं इसमें जो है हम क्या सॉल्व करेंगे, जो दिया है उसे लिख लेते हैं। जैसे मान लीजिए गोलियों की जिनकी त्रिज्या, तो गोलियों की त्रिज्या क्या है, देखिए बहुत ही सिंपल है। गोलियों की त्रिज्या क्या दिया है लिख लीजिए, गोलियों या गोलों की त्रिज्या जैसा भी लिख सकते हैं आप, आपको केवल आंसर लाना है वहां पर। गोलियों की त्रिज्या क्या दिया है क्रमशः आर वन बराबर कितना है, इसी को लिखना है छः सेंटीमीटर। क्या दिया है छः सेंटीमीटर। Are to कितना दिया है, मान लीजिए, माना हम लोग मानते हैं, माना यहाँ जैसे गणित में माना कि गोलियों की त्रिज्या आर वन छः सेंटीमीटर, are to कितना मान लेते हैं, क्रमशः मान रहे हैं ना, तो are to आठ सेंटीमीटर और ध्यान रखेंगे आर थ्री, आर थ्री कितना है दस सेंटीमीटर। बस यही ध्यान रखना है आपको, जो दिया है बस उसी को लिखे हैं। आर वन छः सेंटीमीटर, are to आठ सेंटीमीटर, are three दस सेंटीमीटर। अब कैसे निकालना है हमको, अब मान लीजिए माना बड़े गोले का, अब मान लीजिए जो गोला बनता है जैसे पिघलाकर एक ठोस गोला बनाया जाता है, तो बना हुआ गोला का त्रिज्या क्या मान लेते हैं, माना देखिए गोलियों की त्रिज्या आर माने और बड़े गोले की त्रिज्या क्या मान लेते हैं माना, इसमें स्पष्ट कर दिया है, इसे पिघलाकर एक ठोस गोला बनाया जाता है, बनाए गए गोले की त्रिज्या क्या होगी, तो बनाए गए गोले की त्रिज्या माना क्या मान लिए हम लोग, आर मान लिए। क्या मान लिए, माना आर त्रिज्या, ध्यान रखिएगा, माना कि हम लोग क्या मान लिए, आर मान लिए। तो अब क्या करेंगे हम लोग, देखिए अब क्या है कि मान लीजिए तीन गोले की स्पष्ट किया गया है, गोल तीन गोलों गोलियों को जिनकी त्रिज्याएं 6 सेंटीमीटर, 8 सेंटीमीटर, 10 सेंटीमीटर, इसे पिघला करके, तो देखिए तीनों को पिघलाया जाता है और एक नया गोला बनाया जाता है, ठोस गोला बनाया जाता है। बनाए गए गोले की त्रिज्या क्या होगी ये पूछ रहा है। तो अब क्या करेंगे कि अब यहां देखेंगे गोले का क्या देखेंगे, गोले का आयतन, गोले का आयतन ज्ञात करना है, क्योंकि देखिए नया गोला बनाएंगे तो उसके आयतन में वृद्धि या कमी जो भी होगी, क्योंकि तीन गोले को पिघला रहे हैं, तो ध्यान रखिएगा इसमें सीधा सीधा बात है, एक, दो और तीन त्रिज्या वाले, तो R one plus R two plus R three, ये ध्यान रखिएगा तीनों को जोड़ना पड़ेगा बस, बाकी कुछ नहीं। इस तरह से क्वेश्चन पूछता है तो ऐसे आप निकाल सकते हैं। तो गोले का आयतन क्या है, फोर अपान थ्री पाई, और बड़ा माने हैं चूंकि गोले का आयतन माना जो नया गोला बन रहा है उसका क्या माने हैं हम लोग, आर माने हैं कैपिटल आर, आर क्यूब, अब कर लीजिए इक्वल, अब यहाँ क्या करेंगे, आर वन है तो यहाँ भी कर लीजिए फोर पॉइंट थ्री, क्योंकि आयतन में परिवर्तन हो रहा है तो तीन है तो तीनों में कर लीजिए four upon three pi R one cube plus इसमें भी जोड़ लीजिए चार बटे तीन पाई आर क्यूब प्लस ये are to cube है और इस इसको कर लीजिए चार बटे तीन पाई आर थ्री क्यूब। बस कुछ नहीं करना है। अब यहाँ क्या किए हम लोग, चूंकि तीनों गोल गोलों को क्या किया जा रहा है, तीनों गोलियों को पिघलाया जा रहा है, तो भाई तीनों के आयतन में तो होगा ना, वृद्धि हो गया या कमी होगा, जैसा भी होगा। तो देखिए तीनों गोलों को पिघलाकर बन, बनाएंगे तो बड़ा ही गोला बनेगा, तो आप वृद्धि हो रहा है उसमें। तो तीनों गोलों को हम लोग क्या कर दिए, तीनों गोलियों को जोड़ दिए, मतलब तीनों के आयतन में दिख रहा है वृद्धि। तो यहाँ चार बटे तीन पाई आर क्यूब की है, बस यहाँ तक तो समझ में आ गया आपको। अब क्या करना है देखिए, अब देखिए यहाँ चार बटे तीन पाई, यहाँ चार बटे तीन पाई और यहाँ चार बटे तीन पाई, सब जो है कॉमन दिख रहा है। आप सभी जानते हैं जब कॉमन होता है तो वो उभयनिष्ठ आ जाता है। तो यहाँ क्या करेंगे, चार बटे तीन पाई आर क्यूब इक्वल ये चार बटे तीन तीनों में है, देखिए प्लस प्लस है, तीनों पक्ष में है, तो चार बटे तीन पाई को क्या ले लेंगे, उभयनिष्ठ ले लेंगे। बचा क्या यहाँ पे आर वन प्लस यहाँ पे क्या बचा are two plus यहाँ पे क्या बचा आर थ्री. देखिए ध्यान रखिएगा, चूंकि चार बटे तीन पाई यहां से भी निकल गया, चार बटे तीन पाई यहां से भी निकल गया, कॉमन है, चार बटे तीन पाई यहां से भी निकल गया, तो बचा क्या R one R two R three, और ये बचा है तो क्यूब में बचा है तो क्यूब कर लीजिए सबको, ये क्यूब बचा हुआ है। अब देखिए ये चार बटे तीन पाई और ये चार बटे तीन पाई क्या हो गया, कैंसिल हो गया, कट गया। अब बचा क्या, अब देखिएगा आर क्यूब है, क्या है R capital R cube equal, अब देखिए क्या है R one R two R three, तो यहां से देखिए आर वन कितना है मान हमारा, यहां से आर वन छः सेंटीमीटर, are to आठ सेंटीमीटर, are three दस सेंटीमीटर। तो देखिए यही इसी को मान को रख दीजिए छः, तो छः क्यूब प्लस आठ क्यूब प्लस दस क्यूब, ये हो गया आपका। अब क्या हो जाएगा आर क्यूब इक्वल, अब देखिए छः छक्का छत्तीस छक्का दो सौ सोलह हो जाएगा, प्लस आठ अट्ठे चौंसठ अट्ठे पाँच सौ बारह प्लस दस दहम सौ दहम एक हजार। ये समझ में आ रहा है यहाँ तक। अब क्या करेंगे, R cube, R cube equal इस सबको जोड़ दीजिए, ये सारे को जोड़ दीजिए, दो सौ सोलह, पाँच सौ बारह और एक हजार, दो सौ सोलह, पाँच सौ बारह और एक हजार को जोड़ दीजिए, कितना आ गया छः दो आठ, एक एक दो, पाँच दो सात और एक, सत्रह सौ अट्ठाईस आ गया। कितना आ गया सत्रह सौ अट्ठाईस। अब इस सत्रह सौ अट्ठाईस को अगर क्यूब में बदलना चाहें तो आर क्यूब इक्वल बारह का क्यूब सत्रह सौ अट्ठाईस होता है, बारह का तीन बार आप गुणा करेंगे तो सत्रह सौ अट्ठाईस आएगा। यहाँ से क्यूब क्यूब कट गया तो आर बराबर निकल गया हमारा बारह सेंटीमीटर। तो ये आपका क्या आ गया, आंसर आ गया। इतना तो समझ में आ गया होगा आपको। तो इस तरह से हमारे त्रिज्या क्या है, अब कह रहे हैं कि त्रिज्या क्या होगी, तो ऑप्शन में जो रहेगा बारह सेंटीमीटर, ये आपकी क्या हो जाएगी, त्रिज्या हो जाएगी। तो यहां तक तो समझ में आ गया होगा आपको। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अब देखिए नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए एकदम सरल है, आप चाहें तो बहुत अच्छे से बना सकते हैं। इस तरह से अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो बिल्कुल सरल होता है। जैसे किसी लोहे के गोले की त्रिज्या सात सेंटीमीटर है, अब उसका वक्र पृष्ठ बोल रहा है, क्या बोल रहा है उसका वक्र पृष्ठ ज्ञात कीजिए, वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होगा और आयतन क्या होगा। तो बहुत ही सरल है, शुरू में हम लोग देख चुके हैं फार्मूला से, क्योंकि जितने बार आप बनाएंगे फार्मूला याद करने की कोशिश मत करिए, क्योंकि समय बहुत कम दिन है आपका, आप अभ्यास करिए बस, जितने बार अभ्यास करेंगे अपने आप आपको फार्मूला उसमें बैठ जाएगा, आपको याद हो जाएगा। अब चलिए देखते हैं इसमें इसमें हम कैसे करेंगे। अब देखिए किसी लोहे के गोले की त्रिज्या क्या दिया है, तो लिख लीजिए यहाँ पे, लोहे की सॉल्व करते हैं, लोहे की गोले की त्रिज्या, तो गोले की त्रिज्या क्या दिया है यहाँ पर लिख लीजिए, गोले की त्रिज्या मतलब आर, गोले की त्रिज्या मतलब क्या दिया है, आर दिया है। तो आर कितना दिया है हमको, सात सेंटीमीटर। तो ये तो बन जाएगा आपसे, ये क्या हो गया आपका सात सेंटीमीटर क्या है, लोहे के गोले की, लो, लोहे की जो गोला है उसका त्रिज्या क्या दिया है, तो सात सेंटीमीटर। अब कह रहा है वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल निकालिए, बिल्कुल सरल है। तो वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे, वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, अब देखिए वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होता है, गोले का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल और किसका, गोले का। ध्यान रखिएगा, अगर आप हमारे चैनल में नए होंगे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन में ऑल प्रेस कर लीजिए ताकि जब भी वीडियो डाले उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो अच्छा लगने पर दोस्तों आप लाइक जरूर कीजिएगा, लाइक करना नहीं भूलेगा। अपने दोस्त, अपने जो चिर परिचित है जो तैयारी कर रहे हैं उनको भी शेयर जरूर कर दीजिएगा ताकि इसका लाभ उनको भी मिल सके। अब चलिए देखते हैं गोले का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर, ये है सूत्र। अब देखिए अब चार गुणा, अब देखिए इसमें क्या करना है आपको, चार, क्या करना है, चार। अब चार गुणा बाईस बटे सात गुणा सात का आर का स्क्वायर है यहाँ पे, ध्यान रखिएगा। तो आर दिया कितना है, सात है, सात का स्क्वायर मतलब सात गुणा सात, डायरेक्ट कर दे रहा हूँ, सात को सात से कटा दीजिए। यहाँ क्या हो गया, बाईस गुणा चार, बाईस गुणा चार गुणा कितना है सात, तो बराबर कितना होगा, बाईस चौक अट्ठासी सत्ते। अब देखिए अट्ठासी गुणा सात कर लीजिए, यहाँ से अट्ठासी गुणा सात तो कितना होगा, सात अट्ठे छप्पन की छः, हाथ के लाया पाँच, सात अट्ठे छप्पन चार इकसठ, तो छः सौ सोलह, तो ये आ जाएगा बराबर छः सौ सोलह वर्ग सेंटीमीटर। तो ये आपका क्या निकल गया यहाँ से, ये निकल गया आपका वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, तुरंत निकाल सकते हैं। इसके बाद क्या करेंगे, आयतन। तो आयतन, गोले का आयतन क्या होता है, गोले का आयतन मैं बताया हूं अभी ही हम लोग देखे हैं गोले का आयतन। तो आयतन बराबर क्या होता है, चार लगा दीजिएगा, गोले में बोला था मैं चार बटे तीन पाई आर क्यूब. तो सीधा सीधी बात है चार बटे तीन गुणा बाईस बटे सात गुणा क्यूब है यहाँ पे। तो चूंकि आर कितना दिया है सात सेंटीमीटर है, तो क्यूब मतलब क्या करेंगे सात गुणा सात गुणा सात, इतने बार सात का गुणा कर दिए। अब देखिए एक सात को एक सात से कटा दिए, बाकी जो बचा है उसको रख लीजिए। बाईस चौक कितना हो गया अट्ठासी गुणा सात और सात बचा है सात सते उनचास बटा कितना बचा है तीन, तो बटा तीन लिख लीजिए। अब अट्ठासी गुणा उनचास कर लीजिए, कितना आएगा अट्ठासी गुणा उनचास, तो कितना कितना होगा नौ अट्ठे बहत्तर की दो सात, नौ अट्ठे बहत्तर सात उन्यासी। अब इसको देख लीजिए चार अट्ठे बत्तीस की दो, हाथ की लाए तीन, चार अट्ठे बत्तीस तीन पैंतीस, जोड़ दीजिए दो, नौ दो ग्यारह की एक और सात पाँच बारह एक तेरह की तीन, हाथ के लाए तीन एक चार, तो तिरालीस सौ बारह कितना आ गया ये तिरालीस सौ बारह बटा तीन। तो देखिए तीन एकम तीन, अब कितना में कटेगा ये तीन एकम तीन, एक बचा तो तीन चौक बारह, फिर एक बचा तीन तिया नौ और दो बचा तीन सत्ते इक्कीस और तीन तिया नौ, तीन तिया नौ। तो इस तरह से चौदह सौ सैंतीस कितना आ जाएगा चौदह सौ सैंतीस दशमलव तीन तीन घन सेंटीमीटर आ जाएगा। क्या आएगा घन सेंटीमीटर, क्योंकि आयतन क्या है पाई आर क्यूब है, इसलिए आ गया घन सेंटीमीटर। तो इस तरह से आप क्वेश्चन को बिल्कुल सॉल्व कर सकते हैं, आपको फार्मूला उतना याद करने की आवश्यकता नहीं है। बहुत लोगों को कंफ्यूजन हो रहा था इसलिए मैं बता दिया। इसके बाद गोले का पार्ट टू भी आएगा और करंट अफेयर भी लगातार जारी रहेगा और जो है GK GS का भी आपका जारी रहेगा। तो आप जो है और जो वीडियो चाहिए उस पर कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तब मिलते हैं नेक्स्ट।